अकसर बेटा ये देखा गया है कि बच्चों को स्कूल और कोचिंग के बीच में बैलन्स बनाना नहीं आ पाता, जिसकी वजह से वो परिशान रहते हैं, हैरान रहते हैं कि कैसे स्कूल के होमवर्क को किया जाए, कैसे कोचिंग में दिये हुए होमवर्क को किया जाए, अरे हम हमारे पास भी तो बस 24 घंटे ही हैं, कैसे हम school और coaching को manage करें, तो सब ऐसे बच्चों का जो problem है, उसका solution मैं लेकर आई हूँ, to give you a perfect strategy, to make a perfect balance between your schools and coaching classes, आप देख सकते हो, कि मैंने अपने, genuinely I am telling you, ये मैंने अपने past experience से कुछ points निकाले हैं, जब हम भी तो बच्चे होते थे, हम भी तो school गए, coaching गए, तो कैसे उस time में हमने अपनी life में balance बनाया, उसके हिसाब से मैं आपके लिए कुछ tips लेकर आई हूँ, I hope these tips are going to be useful to all my students, सबसे पहले बेटा बहुत ज़रूरी होता है, learn to prioritize, आपको पता होना चाहिए, कि आपकी life के लिए क्या ज़रूरी है, क्या हम सिफ CBSE, क्या हम class 12th के लिए तयारी कर रहे हैं, अगर ऐसा है, अगर आपका focus सिफ 12th के boards हैं, तो definitely आपकी priority मतलब school है, लेकिन अगर आप सोच रहे हो बेटा, कि अरे हमें तो neat qualify करना है, हमें तो doctor बनना है, हमें तो IIT qualify करना है, हमें तो engineer बनना है, मतलब आपका ज़ादा focus coaching की तरफ पे होना चाहिए, coaching classes की तरफ पे होना चाहिए, तो अब priority बन गई, तो देखो भई करना तो दोनों है, school भी जाना है, coaching भी जाना है, लेकिन priority सेट हो गई कि अच्छा number one पे हमें coaching classes को रखना है, जहां पर हमें हमारे future doctor या neat बनने के सपने को पूरा करने में मदद मिलेगी, तो सबसे पहले जरूरी है कि prioritize करो बेटा, priority जब बन जाती है, तब आता है, study pattern should be correct, देखो बच्चो, जब आप coaching classes में जाते हो, तो obviously आप NEET या IIT की त्यारी कर रहे हो, NEET या IIT की त्यारी करते करते automatically आपको पता भी नहीं चलता, और आप class 12 boards की भी त्यारी कर चुके होते हो, क्यूंकि बेटा, boards का syllabus इतना है, NEET का syllabus इतना है, IIT का syllabus इतना है, जिसमें आपने already boards अपने school को cover up कर लिया है, तो एक आपको बेटा proper pattern of study बनाना पड़ेगा, जिससे आपको ये चीज़ समझ में आए, कि हम क्या NEET के साथ साथ अपने 12 की भी तैयारी कर रहे हैं, अगर आज किसी subject मान लोगर मैं botany की बात करूं, तो भई अगर botany में ma'am या sir ने anatomy chapter पढ़ा दिया class 11th का, तो क्या हमने अपनी coaching class में, क्या हमने अपने स्कूल का भी cover up कर लिया, तो देखो एक ही जगह पर बैठे थे, लेकिन पढ़ाई दोनों तरफ की हो गई, है ना, है की नहीं, yes or no, moving towards revise smartly and regularly, बेटा ये जो समस्या है ना, balance बनाने की, ये उन बच्चों की जादा है, जो regular बेटा पढ़ाई नहीं करते, regular पढ़ाई करना बहुत जरूरी है, ऐसे मत सोचो की आज तो दिवाली हो गई, आज तो होली हो गई, आज तो दशेरा हो गया, अरे आज संडे है, अरे आज मामा घर आ रहे है, चाचा के घर जाना है, नहीं, ये जो सारी excuses है, keep them aside, regular study करना है, बेटा, जिंदगी के दो साल, 11th, 12th, बहुत crucial होते हैं, इन दो सालों में, सारी रिष्टेदारी, नातेदारी, सब बेटा भूल जाओ, Just simply focus on your studies, all 365 days into two, should be utilized properly only for your studies, सिफ पढ़ाई के लिए ही इन दिनों को use करो, no Sunday, no Monday, every day is equivalently important, हर दिन की अपनी एहमियत है, तो बेटा, कोशिश करो की हर दिन पढ़ाई करो, regularity बना के रखो, और smartly revise करो, smartly का क्या मतलब होता है, अब यार, चार subject हैं, physics, chemistry, botany, zoology, right? अब पता चला, भई हम physics लेके बैठे हुए हैं, पूरा दिन हमने 5 घंटे physics में लगा दिये, 4 numerical करके बैठे हुए हैं, अब घड़ी देखोगे, तो भई लगेगा कि अरे 12 बजे बैठे थे शाम के 5 बच गे, 5 घंटे पढ़ाई कर ली, हो गई, बहुत पढ़ाई, आज का दिन तो पूरा हो गया, भई हमने तो फते हासल कर ली, लेकिन actually में क्या हुआ, 5 घंटे में 5 सवाल हुए हैं, तो क्या कोई आपने समझदारी का काम किया, नहीं किया, क्या आपने smartly पढ़ाई की, नहीं की, simply आपने अपने समय को your time, ठीक है, तो कोशिश करो कि हर subject को equivalently समय दो, देखो, 4 subject हैं, जिसमें से 2 theoretical हैं, 2 आपके कैसे हैं, 2 technical हैं, तो मैं neat वाले बच्चों के लिए बात यहां पे कर रही हूँ, भई देखो, मैं तो biology पढ़ा रही हूँ, ठीक, IIT वालों के लिए भी मैं ऐसी बात कर सकते हैं, उ inorganic वगेरा की बात करें, है ना, और अगर हम बाकी physics और maths देखें, तो वो तो है, यह आपके pure technical, तो कोशिश करो कि एक technical subject को उठाओ, उसके साथ साथ एक theoretical subject को उठाओ, combination कुछ ऐसा बनाओ, कि आपका theory और conceptual, दोनों चीज हैंड इन हैंड चल रही है, ऐसा मत करो कि भई, समय चला गया, ना concept समझ में आया, ना पढ़ाई हुई, right? So, start studying smartly and regularly, जो बच्चा ये करेगा, उनको कभी भी school और coaching classes के बीच में, management में कोई भी issue नहीं आएगा, क्यूं? क्यूंकि वो समय को use कर रहे हैं, they are not wasting their time, सबको बिटा दिन में 24 घंटे मिले हैं, बस देखना ये है कि कौन उन 24 hours को properly use कर रहा है और कौन उनको waste कर रहा है, जो waste कर रहा है, obviously वो हमेशा time के लिए रोएगा, कि समय नहीं मिलता, समय नहीं मिलता, लेकिन जो बच्चे उसी समय को अच्छे से utilize कर रहे हैं, plan बना रहे हैं, regular use study कर रहे हैं, smart study कर रहे हैं, तो वो कभी भी बेटा समय के लिए नहीं परिशान होते, उनका school भी manage होगा, उनकी coaching भी manage होगी, है की नहीं? चलो, अब बेटा, मान लो, ठीक है भई, बच्चा बहुत smart है, सब कुछ अच्छे से कर रहा है, फिर भी उसको समय की दिक्कत आ रही है, फिर भी उसको ऐसा लग रहा है, कि नहीं हो पा रहा, तो अगला point पढ़ो भई, क्या लिखा हुआ है, use every extra opportunity, use every extra minute given to you, अब जैसे मान लो, school में हम बैठे हुए हैं, अब आए दिन ऐसा होता है कि आज कोई ये teacher absent, कोई वो teacher absent हो गया, ये period free मिल गया, वो period free मिल गया, तो यार वो आपको 30 minutes, 30 minutes advantage मिल गया, किसी-किसी schools में, वो 45 minutes का भी lecture होता है, आपको 45 minutes आपको advantage हो गए, अब smart बच्चा होगा, तो उन 45 minutes में फटा-फट से botany या chemizology का किसी का चाप्टर फटा-फट से revise कर लेगा, और अगर कोई not so smart बच्चा होगा, वो उस 45 minutes में बगलवा इसे बाते करेगा, टिफिन खाएगा, पानी पीने चला जाएगा, वाश्रूम चला जाएगा, और करके उसको waste कर देगा, ठक जाएगा, है ना, तो कोशिश करो कि schools में जब भी आपको ऐसा कहीं कोई भी free time मिलता है, rather than wasting, start utilizing, ये नहीं कहती कि खेलो कूदो मत, बिटा जब खेलोगे, कूदोगे नहीं, सिर्फ पढ़ते रोगे, तो हमें bookworm थोड़ी ना बनना है, बस कहने का ये मतलब है, time को waste मत करो, जितना हो सके, उस time को utilize करो, अपने future को enhance करने के लिए, आज बिटा दो साल की महनत, आपके पूरे जीवन को, कहते ना, वो brighten up कर देगी, अगर आ आज आप महनत कर लोगे, आज अगर आप दुनियादारी को छोड़ के, सिर्फ अपनी पढ़ाई पे focus करोगे, तो देखना किस तरीके से आपका पूरा future अच्छा हो जाएगा, कभी घोड़े को देखा है, जब भी जो घोड़े का जो master होता है ना बच्चो, वो घोड़े क आखों के आगे ऐसे दो पर्दे लगा देता है, तो क्यूं क्यूं वो पर्दे लगाता है, ताकि घोड़ा बिलकुल सीधा देखे, उसको अगल बगल कुछ भी दिखाई ना दे, तो घोड़े को सब सीधा दिख रहा होता है, तो वो तीजी से अपने लक्ष की तरफ भाग तो कोशिश करो कि जब भी आपको ऐसा कोई टाइम मिले, तो फटा फट घोड़े की तरह अपनी आखों के आगे पर्दा लगा लो, सारे डिस्ट्राक्शन, पानी, वाश्रूम, खेल कूद, सारे डिस्ट्राक्शन से पर्दा लगा लो, और सिर्फ अपना लक्ष ध्यान मे रखो, नीट, जेई, और उसकी तरफ बढ़ना, चालू कर दो, ठीक है, आगी सबको बात समझ में भई कैसे बैलन्स को बैठाना है, फिर बेटा, next important is, पे प्रॉपर अटेंशन तो स्कूल स्टडी, ये तो भई मैं जरूर एक्स्प्लेन करना चाहूंगी, बहुत बहुत ज पढ़ लेंगे, तो वो स्कूल में समय पूरा दे रहे हैं, लेकन पढ़ाई को मैं इंपॉटन्स नहीं दे रहे, ये सोच कर कि हम यही काम कोचिंग में करेंगे, और जब कोचिंग क्लासेज में आते हैं, तो ठक चुके होते हैं, वहाँ सौजाते हैं, तो मतलब ना स्कूल स्कूल में पढ़ाई हुई ना कोचिंग में हुई स्कूल में इसले नहीं की कि कोचिंग में जाके कर लेंगे कोचिंग में इसले नहीं की क्यूंकि ठक गए तो सो गए तो इसका मतलब क्या हुआ दिन तो पूरा गया वेस्टेज हो गई आपको ठकान भी हो गई और आपके हा कुछ नहीं आया, तो मेरे बच्चों आपसे मेरी एक बहुत सिंपल सी रिक्वेस्ट है, स्कूल्स की पढ़ाई को फुल फोकस से पढ़ो, जो भी आपके टीचर्स, जो भी आपको एक्स्प्लेन कर रहे हैं, ट्राइ टू ग्रास्प देम आज मच आस पॉसिबल, राइट, कह किसी भी पढ़ाई को इग्नोर मत करो, जो भी सीख आपको कोई भी दे रहा है, उसको ग्रास्प करो, और उसको फिर देखो आप कितनी तेजी से ग्रो करोगे, राइट, कहीं पर भी स्टडीज को इग्नोर मत करो, चाहे वो स्कूल की हो, चाहे वो कोचिंग की हो, समय की बर यही बेटा चार-पाँच पॉइंट्स हैं, अगर as a student, आप इन सब को follow करोगे, then I can guarantee over here that किसी भी बच्चे को school or coaching के बीच में balance करने में problem नहीं आएगी, फिर भी अगर कोई ऐसी problem आती है, तो then please do not forget to mention in the comment section, definitely अगला भी आपका जो भी इसी doubts होंगे, जो भी इसी queries होगी, I would surely love to solve all those queries as well.